What is the situation of crypto and bitcoin और क्या अपडेट्स हैं, क्या सेंटीमेंट बना हुआ है। और बिटकॉइन की जहाँ तक बात करते हैं, बिटकॉइन की शुरुआत करेंगे और मार्केट का किंग है तो बिटकॉइन से शुरुआत करना ज़रूरी है क्योंकि बिटकॉइन के मूव बहुत ज़रूरी हैं पूरी Crypto Market के लिए। तो बिटकॉइन अभी स्टेबल है कहाँ पे, पचास हज़ार से ऊपर की रेंज पे, पचास हज़ार, इक्यावन हज़ार, मोस्टली जो लेवल दिख रहा है वो इक्यावन हज़ार पे दिख रहा है। नीचे जाते हैं, लॉन्ग्स का लिक्विडेट करके वापस आ जाते हैं इक्यावन हज़ार पे। कुछ दिनों से यही गेम चल रहा है, बावन हज़ार पे जाते हैं तो इक्यावन पे आ जाते हैं। तो फिफ्टी वन पे बना हुआ है बिटकॉइन और थोड़ा सा गेम कर रहा है, बस लिक्विडेशन के मूड में है बिटकॉइन। और उम्मीद है जल्दी हम कुछ ना कुछ यहाँ से हलचल देखेंगे जैसे जैसे हम वीकली कैंडल क्लोजिंग का यहाँ पे ऑलरेडी टाइम आ ही चुका है। अगर आप देखोगे इस टाइम पे आज सैटरडे है, कल संडे है और बस कल का दिन है, परसों मॉर्निंग में हमको इस वीक की कैंडल क्लोजिंग होती हुई दिख जाएगी, ठीक है। तो कैंडल क्लोजिंग्स बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मार्केट के लिए, बहुत बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं क्लोजिंग्स। क्लोजिंग्स को अगर आप मॉनिटर करेंगे तो डेफिनेटली आप रिजल्ट भी अच्छे देखेंगे, ठीक है। तो एक तो वीकली क्लोजिंग का वेट करेंगे और ऊपर से अगला नया वीक शुरू होगा तो उसमें क्या हो जाएगा, नए वीक में हमको मंथली कैंडल क्लोज होती हुई दिख जाएगी फरवरी मंथ की, फरवरी मंथ की भी क्लोजिंग होती हुई दिख जाएगी। तो बहुत ज़रूरी है यहाँ पे क्लोजिंग्स देखना और क्लोजिंग से पहले वॉलेटिलिटी रहती है, गेम होते हैं लिक्विडेशन वाले, तो अगर प्रॉफिट बुक कर रहे हैं ट्रेडिंग से तो मतलब प्रॉफिट मिल रहा है तो उसको बुक कीजिए, वेट होल्ड मत कीजिए, लेवरेज को कम रखिए। अभी इक्यावन हज़ार पे चल रहा है बिटकॉइन। तो शुरुआत करेंगे कुछ वीकली अपडेट्स के साथ, मतलब जो इस वीक का हाल रहा है। और सबसे पहला नाइजीरिया की बात करेंगे। Nigeria looks to ban cryptocurrency और नाइजीरिया की तरफ से Binance बैन को लेके एक्शन, क्रिप्टो को लेके a presidential adviser in Nigeria has blame cryptocurrency for its supposed role in manipulating the local naira currency. Crypto ban को लेके नाइजीरिया से ये अपडेट आ रहा है। दूसरा है Binance announces its latest investment. Binance lab ने इस वीक कल ही इन्वेस्टमेंट किया रेंजो प्रोटोकॉल के अंदर, एक नया इन्वेस्टमेंट हुआ Binance का। एवलांच का एक मेजर आउटेज देखने को मिला इस वीक, पाँच घंटे का मेजर आउटेज है ना। पाँच घंटे के बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे the Avalanche network halted block production for as much as five hours this week.
और अपडेट्स पे अगर नज़र मारें तो Uniswap का प्राइस सत्तर परसेंट उछला है इस वीक। अभी कल संडे बाकी है, ठीक है, क्लोजिंग हुई नहीं है वीकली, तो near double in price on biggest governance proposal ever. तो प्रपोजल यहाँ पे एक लेके आया और उस प्रपोजल के तहत प्राइस में एक अच्छा खासा बड़ा जंप आया Uniswap के। DeFi कैटेगरी बहुत अच्छी पंप हुई है आज की डेट में, पूरी ग्रीन बनी हुई है। अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे और अपडेट्स की बात करें तो अभी फ़िलहाल यही है, बाकी जो अपडेट हैं वो हम कवर करेंगे। और बहुत बड़ी बात है कि Uniswap बड़ा प्लेयर है, ओल्ड प्लेयर है मार्केट का, और सत्तर से अस्सी परसेंट जंप करता है आ, आज की डेट में। और पूरी DeFi कैटेगरी को साथ लेके, है ना, क्योंकि आज लीड तो कर ही रहा है और DeFi कैटेगरी पूरी हरी भरी बनी हुई है पिछले एक दो दिन से। नेक्स्ट हम बात करेंगे, आपको करना है कमेंट और बताना है कि हाल्विंग जो अप्रैल मंथ में होने वाली है, less than two month until we reach the biggest crypto event of 2024। 2024 का एक बड़ा इवेंट 11 जनवरी को पूरा हो गया, ETF को अप्रूवल मिल गया। एक सबसे बड़ा इवेंट है अप्रैल के अंदर और ये सबसे बड़ा है क्योंकि बिटकॉइन की हाल्विंग है। What price do you think bitcoin will emerge it, है ना। Bitcoin price on halving day, अब तक अगर हम देखें जितनी हाल्विंग्स हुई हैं, अब 2012 की अगर मैं बात करूं तो बारह डॉलर पे इसका प्राइस था बिटकॉइन का। एक बिटकॉइन आपको एक हज़ार रुपये का मिल रहा था 2012 के अंदर, एक हज़ार रुपये का एक बिटकॉइन। वही बिटकॉइन 2016 में हाल्विंग के ऊपर, जो 2016 की हाल्विंग हुई उस टाइम 670 डॉलर का हो गया। उस और अगली हाल्विंग 2020 के अंदर जो हुई वो आठ हज़ार सात सौ सत्तासी डॉलर पे पहुंच गया। और अब आ रही है ये फोर्थ हाल्विंग 2024 के अंदर। तो आपको कमेंट करके ये बताना है कि 12 डॉलर से शुरू हुए, 670 पे पहुंचे, 8000 पे पहुंचे, अब कितना होगा हाल्विंग के दिन बिटकॉइन का प्राइस? क्या एक लाख डॉलर मान लें या सत्तर अस्सी हज़ार या फिर चालीस पचास की रेंज में ही बिटकॉइन रहेगा? आपको कमेंट करके बताना है आपके क्या व्यूज़ हैं, आपको क्या लगता है। बाकी जो सिनेरियो रहेगा वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे Uniswap की। मार्केट के अंदर इस कॉइन ने पिछले 24 घंटे में जो कमाल किया है वो बता रहा है कि Crypto Market की पावर कहीं नहीं गई है। बुल रन जब आता है तो Crypto Market की पावर कई गुना बढ़ के आती है। बियर रन आता है तो डेफिनेटली मार्केट गिरता है, लेकिन बुल रन में वही मार्केट डबल से ट्रिपल भी हो जाता है। क्यों हो जाता है कि Uniswap मार्केट का एक ओल्ड प्लेयर है। अगर आप एक इस कॉइन की, अगर हम सिर्फ एक इस क्रिप्टो की बात कर लें, मैं यहाँ पे प्राइस की बात नहीं करूँगा, साठ सत्तर परसेंट ऑलरेडी बढ़ गया है, ग्यारह से बारह डॉलर की रेंज चल रही है, सात डॉलर से लेवल उठा है। लेकिन ये सात डॉलर से बारह डॉलर ले जाने के लिए इसमें कितना पैसा डाला गया है तब जाके ये पंप हुआ है। इसकी मार्केट कैप अगर आप देखेंगे, ये पिछले सात दिन की मार्केट कैप है, पचास परसेंट इसकी मार्केट कैप भी बढ़ी है, क्योंकि साठ सत्तर लगा लीजिए जितना प्राइस बढ़ा है। कहाँ चल रही थी मार्केट कैप अगर आप यहाँ देखेंगे, ये अगर मैं यहाँ पे देखूँ, ये डेट है हाँ तेईस तारीख, यानी कल तक ये मार्केट कैप इसकी 4.2 बिलियन डॉलर की थी। अगर आप देखो 4.2 बिलियन डॉलर ये बनी हुई थी मार्केट कैप इसकी, है ना। और मार्केट कैप इतनी ज़्यादा बड़ी है, आप देखो 7.2 बिलियन डॉलर इसने पहले अपना मार्केट कैप का हाई लगाया, मतलब ये अगर आप हाई देखेंगे, उसके बाद जो सबसे हाई लगा है अगर हम देखें वो 7.4 बिलियन डॉलर का है। ये 7.5 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप इसने हिट कर लिया और अभी जो मार्केट कैप चल रही है इसकी वो चल रही है यहाँ पे इस लेवल पे, ठीक है। ये है 6.6 बिलियन डॉलर की। आप समझ रहे हो तीन बिलियन नंबर ज़रूर आपको लग रहा हो ये तीन बिलियन है क्या, बहुत सारे लोग बिलियन नहीं समझ पाते, लेकिन बहुत सारे लोगों को पता है बिलियन की अगर मैं बात करूं तीन बिलियन डॉलर, तीन बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की रकम इस कॉइन में आई है, समझ तो तीन बिलियन डॉलर। और ये छोटा मोटा नहीं, आप यूँ लगा लीजिए दस हज़ार करोड़, बीस हज़ार आई थिंक इतना नंबर यहाँ पे, क्योंकि मार्केट कैप थोड़ी ऊपर नीचे हुई है, लेकिन तीन बिलियन डॉलर यानी हज़ारों करोड़ रुपया है ये तीन बिलियन डॉलर, ये कोई छोटी रकम नहीं है। सिर्फ इस कॉइन में हज़ारों करोड़ रुपया आया तब जाके साठ सत्तर परसेंट पंप हुआ है। तो और आज इसकी रैंक भी छः बिलियन डॉलर मार्केट कैप के साथ आई थिंक पंद्रह सोलह पे इस टाइम पे बनी हुई है। अगर हम देखें यहाँ पे तो इसकी रैंक इस टाइम पे चल रही है सोलह के ऊपर, है ना। सो सिक्सटीन पे इसकी रैंक आ चुकी है और हज़ारों करोड़ रुपए की रकम इस क्रिप्टो, इस Uniswap के अंदर हमको देखने को मिली है चौबीस घंटे के अंदर। तो आप देखो किस तरह से पैसा मार्केट में आ रहा है। जिस तरह पानी की तरह पैसा निकला था बियर रन में, उसी पानी की तरह पैसा वापस आ रहा है। सिर्फ एक क्रिप्टो का हाल है, अभी तो बुल रन पूरी तरह शुरू भी नहीं हुआ है, स्टार्टिंग फेज में है अभी तो। जब पीक पे होगा, जब एक कहते हैं ना हाई लेवल पे होगा, तब क्या से क्या होगा आप खुद ही नहीं समझ पाओगे। तो रिसर्च करें, फोमो ना करें, बिना रिसर्च के कोई क्रिप्टो ना खरीदें। नेक्स्ट लास्ट एंड फाइनल में बात करेंगे Shiba Inu की। जिस Shiba Inu के बड़े पंप का वेट बहुत सारे लोग कर रहे हैं, वो शॉर्ट टर्म की जो रैली है वो 100 से 300 परसेंट की हमारा प्रेडिक्शन ऑलरेडी है कि हम जल्दी देखेंगे। और क्या वो आने वाली है रैली? और क्योंकि Shiba Inu अभी भी डिस्काउंट दे रहा है, बम्पर डिस्काउंट है क्योंकि पाँच ज़ीरो वाले लेवल्स हैं, और top Shiba Inu developer suggest something exciting is coming. तो Shiba Inu के डेवलपर यहाँ पे सजेस्ट कर रहे हैं कि Something Exciting is coming, कुछ ना कुछ एक्साइटिंग यहाँ पे आ रहा है Shiba Inu के डेवलपर की तरफ से, टीम की तरफ। तो इनके जो डेवलपर हैं काल, uh, उनकी तरफ से यहाँ पे एक अपडेट है कि hinting at the potential announcement of something exciting. तो क्या एक्साइटमेंट आएगा, जो भी आएगा हम डिस्कस करेंगे। ये कुछ हिंट ज़रूर मिल रहा है डेवलपर की तरफ से, और इसका क्या इम्पैक्ट रहेगा Shiba के प्राइस पे वो भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे। किसी भी क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। बिना रिसर्च के कुछ भी ना खरीदें। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन कीजिए, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।